और ये सारे स्किन टाइप हम क्यों समझ रहे हैं, जिससे कि जब भी हम कोई भी makeup यूज़ करें तो हमें पता हो कि कौन सा प्रोडक्ट किस स्किन पर अप्लाई करना है। Hello everyone, Kanchan Makeover this side. तो आज से मैं स्टार्ट कर रही हूँ आपका makeup कोर्स, जिसमें कि आप सीखने वाले हो थर्टी डेज़ में makeup सीरीज़, कि आप कैसे makeup कर सकते हो, कैसे makeup करना सीख सकते हो। तो हम आज से स्टार्ट कर रहे हैं अपने सारे makeup कोर्सेज। अब makeup कोर्सेज में आपको सिर्फ इतना करना है कि आपको ये मेरे चैनल को करना है सब्सक्राइब, जिससे कि आपको थर्टी के थर्टी वीडियोस आपको मिल पाएँ। और बेल आइकन को आपको कर लेना है ऑन, जब भी मैं कोई भी वीडियो डालूँ आपके पास नोटिफिकेशन पहुँच जाए। और ये कोर्स मैं सिर्फ उनके लिए लेके आई हूँ जिनको कुछ करना तो है बट वो कर नहीं पाते, जो लड़कियाँ बाहर निकलना तो चाहती हैं बट ये सारे कोर्सेज अफोर्ड नहीं कर पाती, दिल्ली नहीं जा सकती, तो ये सब उनके लिए लेके आई हूँ मैं। तो आज से हम स्टार्ट करते हैं अपना कोर्स, तो ये वीडियो एंड तक देखिएगा। तो फर्स्टली हम स्टार्ट कर रहे हैं अपना makeup इंट्रोडक्शन से। What is makeup. अब makeup हम क्यों करते हैं? makeup हम करते हैं अपने स्किन के जो भी सारे फीचर्स हैं उसको इन्हेंस करने के लिए। प्लस makeup करने से क्या होता है ना कि हमारे जो फीचर्स हैं वो इन्हेंस हो जाते हैं, हमारे फेस में जो भी प्रॉब्लम्स हैं, पिंपल्स हैं, एक्नेज हैं, वो ढक जाते हैं, कवर हो जाते हैं। हम लोग makeup artist हैं, मैजिशियन नहीं है, तो हम कलर करेक्शन कर सकते हैं, थोड़ा बहुत आपके फेस के स्ट्रक्चर को ऊपर नीचे कर सकते हैं, बट हम चेंज नहीं कर सकते। तो आपकी ब्यूटी को नेचुरल रख कर ही आपकी ब्यूटी को इन्हेंस करना, that call makeup, right. तो आपको ये समझ में आ गया होगा why we do makeup. Next topic है आपका क्लासिफिकेशन ऑफ स्किन टाइप्स। ठीक है, आपकी स्किन कितनी तरह की होती है वो हम आपको समझाने वाले हैं। और ये सारे स्किन टाइप हम क्यों समझ रहे हैं, जिससे कि जब भी हम कोई भी makeup यूज़ करें तो हमें पता हो कि कौन सा प्रोडक्ट किस स्किन पर अप्लाई करना है। तो वो हम तभी कर पाएंगे जब हमें स्किन की नॉलेज होगी। तो इसलिए पहला स्टेप हम रखते हैं makeup इंट्रोडक्शन। सेकंड स्टेप हम रखते हैं आपकी skin identification. आपके स्किन क्लाइंट अगर आपके पास आता है तो आप पहले स्किन की पहचान करोगे, देखोगे उनकी स्किन कैसी है, then आप उसके बाद उनका जो भी फाउंडेशन, makeup, सी टी एम करोगे वो उनकी स्किन के बेसिस पे करोगे। फर्स्टली आपकी होती है नॉर्मल स्किन। ये स्किन आपकी होती है जिसमें आपका ब्लड सर्कुलेशन बहुत अच्छा होता है और ये स्किन में कोई भी आ, कोई भी प्रॉब्लम्स नहीं होती। मोस्टली आप कोई भी चीज़ें यूज़ कर सकते हो, कोई भी टोनर, कोई भी हाइड्रेशन की कोई भी चीज़ आप यूज़ करोगे वो आपको कभी भी नुकसान नहीं देगी। तो ये आपका होता है नॉर्मल स्किन। सेकंड आती है आपकी dry skin. ठीक है, अब dry skin कौन सी स्किन होती है? dry skin आपकी वो होती है जिसके बहुत कम ओपन पोर्स होते हैं, ठीक है, और उसमें थोड़े से फ्लेक्स निकलने लगते हैं, बहुत ज़्यादा डिहाइड्रेटेड जो जो स्किन होती है जिसमें पानी की कमी होती है, as you can see in the picture, वो होती है आपकी आपकी dry skin. और dry skin होती है ना तो आपको बहुत प्रोडक्ट आपको सोच समझ के यूज़ करने होते हैं। ठीक है, अब आपकी थर्ड स्किन होती है आपकी oily skin, यहाँ पे देख सकते हो। अब ये स्किन देखो कितना दिखने में शाइनी शाइनी लग रही है, है ना। अब इसमें देखिए, अब जो स्किन दिखने में बहुत ज़्यादा शाइनी होती है, oily skin leaves blot of sebum on tissues, ठीक है, has lots of open pores. अब इसके ओपन पोर्स क्या होते हैं, बहुत लार्ज होते हैं, इसलिए उसके जो ऑयल है वो बाहर हमेशा आता रहता है। और ऐसी स्किन में क्या होता है, makeup जल्दी से स्टे नहीं करता, makeup ना बहुत ज़्यादा पैची ग्रे पड़ने लगता है। तो ठीक है, तो आपको ये स्किन होती है ऑयली। तो फर्स्टली थी हमारी नॉर्मल, सेकंड थी हमारी ड्राई, थर्ड थी हमारी ऑयली। अब oily skin कैसी होती है, अगर आपने वॉश किया तो आपके ऑयल दिखने लगेगा, तो ये होती है आपकी oily skin. फोर्थ स्किन आपकी होती है combination skin, ठीक है। combination skin तो आपने बहुत सुना होगा, आपको नॉर्मल पता है, ऑयली पता है, ड्राई पता है, बट combination skin आपकी होती है ऑयली और ड्राई का mix up. As you can see in the picture, oily skin आपका जो टी जोन होगा, लाइक ये होता है आपका टी जोन, आपका ये नोज एरिया, चिन एरिया, ये एरिया आपका ऑयली रहेगा। Then आपके सी जोन, ये ये एरिया आपका ड्राई रहेगा, या फिर आपका ये एरिया ऑयली रहेगा और आपका जो टी जोन है वो रहेगा आपका ड्राई। तो आप इस ऐसे अगर किसी की स्किन आती है, अगर कोई क्लाइंट आता है तो बोलता है कि मैम मेरी ना combination skin है, कहीं कहीं ऑयल है, कहीं कहीं मेरा ड्राइनेस है, तो आप उस पर कैसे प्रोडक्ट लगाओगे जिसमें ज़्यादा पोर्शन जिस चीज़ का है आप वैसे ही प्रोडक्ट उसको दोगे, ठीक है, ये आप समझ गए होंगे। नेक्स्ट हमारी स्किन आती है सेंसिटिव स्किन, राइट। अब सेंसिटिव स्किन कैसी होती है? A skin A sensitive skin can become inflamed and irritated after even touching it. मतलब उसको छूने के बाद से ही उसमें खुजली, सेंसिटिवनेस, ब्रेकआउट्स या फिर बहुत ज़्यादा इरिटेशन, रेडनेस, इचीनेस, मोस्टली चीज़ें आपके होती ही हैं, या फिर उन्हें आपने कोई भी प्रोडक्ट लगा दो और वो बहुत ज़्यादा इरिटेट करने लगता है। और जैसे ही प्रोडक्ट ये इरिटेट करेगा तो आपकी स्किन क्या है, ये हार्मफुल होती है। इस स्किन पर हम कोई भी चीज़ अप्लाई नहीं कर सकते अनटिल आपका डॉक्टर या फिर उनका डॉक्टर कुछ प्रिस्क्रिप्शन देगा, वही हम टोनर, मॉइस्चराइज़र अप्लाई करते हैं। makeup हम सेम रखते हैं बट इनकी जो सारी चीज़ें हैं सी टी एम वो हम अलग से करते हैं, जो ये बोलेंगे वो, हम अपनी मर्ज़ी से कुछ भी अप्लाई नहीं कर सकते, ठीक है। आपको skin identification तो आपको समझ में आ गया होगा, मैं एक बार रिमाइंडर के लिए फिर से बता देती हूँ। आपका पहला टॉपिक था makeup. हम makeup क्यों करते हैं? makeup करते हैं हमारी ब्यूटी को इन्हेंस करने के लिए, प्लस हमारे फेस में जितनी प्रॉब्लम्स हैं उसको हाइड करने के लिए, हमारा फेस का स्ट्रक्चर मोटा पतला आपके अकॉर्डिंग करने के लिए हम थोड़ा बहुत चेंज कर सकते हैं, बिल्कुल चेंज नहीं करेंगे क्योंकि हमें जितना नेचुरल makeup रखना है क्लाइंट हमारे makeup को उतना पसंद करता है। फिर हमने बताया था आपको स्किन की आइडेंटिफिकेशन। आप स्किन की पहचान क्यों करते हो, ये क्यों ज़रूरी है? क्योंकि जब आप makeup करने जाते हो तो आपको स्किन की पहचान होगी तभी आप makeup कर सकते हो। अगर मैं dry skin वाले को oily skin के प्रोडक्ट लगा दूं तो क्या होगा, उनका makeup हटने लगेगा, रिमूव हो जाएगा, ग्रे कर जाएगा। तो हम पहले करेंगे क्लाइंट के स्किन की पहचान कि स्किन कैसी है, राइट। उसके बाद हम आगे स्टेप्स में जाएंगे। तो फर्स्ट स्किन कौन सी थी? नॉर्मल। सेकंड स्किन कौन सी थी आपकी? ड्राई। थर्ड आपकी ऑयली, फोर्थ आपकी कॉम्बिनेशन एंड फिफ्थ आपकी फिफ्थ आपकी स्किन थी सेंसिटिव। तो आपकी ये स्किन हो गई है सारी, ठीक है। अब अब इनको कैसे आप सी टी एम के थ्रू सही करते हो ये मैं बताऊंगी आपको नेक्स्ट वीडियो में। आज की वीडियो के लिए इतना ही। तो जल्दी से नेक्स्ट वीडियो में मुझसे मिलिएगा, तो मैं हम इस स्किन को कैसे ट्रीटमेंट दे के सही कर सकते हैं या फिर इसके अकॉर्डिंग कैसे कौन से प्रोडक्ट हम यूज़ कर सकते हैं, इसके बारे में बात करेंगे। तो आपने इतना अपना टाइम दिया तो इसके लिए बहुत बहुत thank you. और ये वीडियो आपने देखा तो प्लीज़ इसको शेयर करिएगा उनके साथ जिसको makeup कोर्स की ज़रूरत है, जो अपनी लाइफ में बहुत कुछ करना चाहते हैं बट अफोर्ड नहीं कर सकते। कोई भी Query हो, कोई भी चीज़ है, आप मुझसे पूछ सकते हो। मैं आपके सारे के सारे कमेंट्स पढ़ती हूँ और मैं आपको रिप्लाई ज़रूर करूँगी। और अगर आप आगरा से हो, makeup कोर्स करना चाहते हो तो आप ऑफलाइन भी मुझसे कोर्सेज ले सकते हो। Kanchan Makeovers makeup studio and academy in Agra, मेरा नंबर मैं यहाँ पिन कर रही हूँ। और आप मेरा इंस्टाग्राम भी फॉलो कर सकते हो, जिससे कि आपको और सारी वीडियोज़ के टिप्स एंड टेक्निक्स मिलते रहें। तो thanks for watching, bye.